नमस्कार, आज बात करेंगे gst Registration Me Paisa Bhi Lagta Hai Kya, यानी कि अगर आप gst Registration कराते हैं तो उसमें कितने फीस होती है, क्या कुछ होता है, उसके बारे में बात करेंगे। वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो लाइक कर देना, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। आपको बता दूं gst Registration कराने में पेमेंट तो देनी ही पड़ती है, आपको रजिस्ट्रेशन का पैसा लगता ही लगता है, लेकिन गवर्नमेंट को कोई फीस नहीं जाती है, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, एक भी रुपए की ट्रांजेक्शन नहीं होती है जो गवर्नमेंट लेती हो। आपको बता दूं जो फीस होती है वो होती है जिनसे आप करवाते हैं, क्योंकि उन्होंने ऑफिस खोला है, उसका चार्ज जाता है, उसका किराया जाता है, बिजली का बिल जाता है, उनके कन्वेंस होते हैं, उनके ऑफिस में एम्प्लॉय उन्होंने रखे हुए हैं रजिस्ट्रेशन करने के लिए या फिर जो भी है काम करने के लिए। कहीं भी आप जाते हैं, अगर कोई सर्विस लेते हैं आप तो उसकी पेमेंट आपको करनी होती है, चाहे वो साइबर कैफ़े ही क्यों ना हो। एक प्रिंट भी लेते हैं आप तो पाँच रुपये देना ही पड़ता है। तो इसी प्रकार से आप जब gst Registration कराने जाते हैं, चाहे वो आप अपने जानकार के अकाउंटेंट से करवाएं या जो अकाउंट्स का काम देखते हैं उनसे करवाएं, यानी कि ये हो गया आपका पर्सनल लेवल पे कि आप किससे रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं और कितना चार्ज देते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड होता है। फिर उसके बाद सी एंड लॉ फर्म आ जाती है, कंपनी जो जीएसटी का काम देखते हैं, Finance का काम देखते हैं, gst Registration, ITR registration वो लोग करते हैं, उनकी फ़ीस आ जाती है। फिर उसके बाद आ जाता है सीए हो जा है होता है, सीए सीए के ऑफिसेज में gst Registration होता है, फिर उनके वो अपने हिसाब से चार्ज होते हैं। तीनों तीनों जगह पर आ, मेरे हिसाब से ये तीन लेवल ही हैं। एक पर्सनल लेवल है जिन जो आपको जिनको आप जानते हैं, कांटेक्ट में आपके रहते हैं कि आ, वो अकाउंट्स का काम कर रहे हैं और आपका gst Registration कर दें तो हो सकता है वो फ्री में भी कर दें आपका। लेकिन अगर आप किसी कंपनी में जाकर कराते हैं जो सी एंड लॉ फर्म है, यानी कि जो अकाउंट्स का काम वगैरह देखती है, तो वो अपने हिसाब से चार्ज लेते हैं, और सीए के पास जाते हैं तो वो अपना चार्ज खुद लेते हैं। और तीनों केसेस में अगर बताऊं तो सबसे ज़्यादा चार्ज मेरे हिसाब से सीए सीए लेते हैं, जो सीए का ऑफिस होता है, क्योंकि वो एकदम मतलब काम के तौर पे भी देखें तो एकदम प्रोफेशनल तरीके से काम होता है। कोई एक मतलब कि एक कैसे आपको समझाऊं कि एक सर्विस होती है कि तीन तरह की कैटेगरी की आप सर्विस इसमें समझ सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि मैं भी अकाउंटेंट ही हूँ, काफ़ी टाइम से काम किया है, अकाउंट्स का करता भी हूँ, अभी जीएसटी आईटीआर की सर्विस देता भी हूँ। तो उस हिसाब से मेरे हिसाब से सबसे अच्छा काम जो आपको मिल जाएगा वो सीए सीए से मिल जाएगा, जो सीए होते हैं वो उनके ऑफिसेज होते हैं उनके वहाँ से। और दूसरे नंबर पे आपको कंपनीज़ के आ, से रजिस्ट्रेशन वगैरह कराते हैं तो उनके उनसे काम अच्छा आपको मिल जाएगा। और पर्सनल लेवल पे आप कराते हैं तो उनसे थोड़ा सा, तीनों फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन देना चाहूँगा, सीए फर्स्ट पोजीशन और सेकंड पे कंपनीज और थर्ड पे जो पर्सनल लेवल होता है। क्योंकि पर्सनल लेवल पे अगर आप काम कराते हैं तो अगर वो सीए हैं और कंपनी में कहीं काम कर रहे हैं तो ओके है, बहुत अच्छा है। लेकिन अगर पर्सनल, जैसे आपने एडवर्टाइजमेंट भी देखी होगी कि हज़ार रुपये में gst Registration कराएं और हज़ार रुपये में gst Registration कराएं, वो भी देखा होगा। और ये भी होता है कि gst Registration फ्री में कराएं, हज़ार रुपये रिटर्न के दें, तो वो कहीं ना कहीं डाउटेबल होता है थोड़ा सा। लेकिन अगर आ, काम अगर आप आपको सर्विस अच्छी अगर मिल रही है तो आप कहीं से भी करा सकते हैं। अमाउंट में भी फ़र्क वैसे ही होता है, यहाँ पे आपको पर्सनल लेवल पे फ्री में भी हो सकता है, थोड़ा कम पैसे देने पड़ते हैं, कंपनीज़ में थोड़ा उनसे ज़्यादा देना पड़ता है और पेमेंट करनी ही करनी होती है। पर्सनल लेवल पे तो आप आगे पीछे कर भी सकते हैं। और बात करें सीए लेवल पे, तो सीए लेवल पे तो कोई गुंजाइश ही नहीं है कि आ, मेरे हिसाब से वो आ, थोड़ा सा आ, अगर वैसे शब्दों में कहूँ तो बार्गेनिंग कि थोड़ा आगे पीछे या दाएं बाएं और कर दें अमाउंट को या पेमेंट को उनके, तो वो थोड़ा सा स्ट्रिक्ट भी होते हैं लेकिन काम भी अच्छा करके देते हैं, ये उसमें डाउट नहीं है बिल्कुल भी। तो इस हिसाब से मेरे हिसाब से ये आपको समझ आ गया होगा। ये कमेंट आया था Aadarsh Learning चैनल पे जब काम कर रहा था मैं, उसमें भी एक कमेंट आया था, सेम यही टाइटल था कि क्या gst Registration करने में पैसा भी लगता है क्या, वही मैंने टाइटल बनाया। आदर्श लर्निंग में वीडियो अच्छी खासी चली, लगभग 400-500 व्यूज़ हैं, तो मैंने सोचा कि इस पर भी बनाया जाए क्योंकि इस पर अब काम स्टार्ट किया है sharda times वाले चैनल पर। तो इस हिसाब से gst Registration करने का आपको अपने ही ऊपर, आपके आपके ऊपर है कि आप किससे करवाते हैं। जो मैंने अभी कैटेगरी बताई यही मेरे हिसाब से कैटेगरीज हैं और उसी हिसाब से पैसे होते हैं, उसी हिसाब से काम होता है। ऐसा भी नहीं है कि अगर थर्ड थर्ड नंबर पे आप पर्सनल लेवल पे या उनसे काम कराते हो काम नहीं ढंग से करते करते हैं, आ, आ, वो भी वही नॉलेज रखते हैं जो सीए रखता है और कंपनी में रखते हैं। और वो जो आप पर्सनल लेवल पे कराते हैं या फिर रेफरेंस से किसी से कराते हैं तो वो साइड बाय साइड जो बिजनेस वगैरह चला रहे होते हैं वो भी अच्छा काम करते हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन आ, बात करूँ नॉलेज की तो एक नंबर नॉलेज सीए के पास होती है क्योंकि वो काम ही उनका है। लेकिन जो और जो और लोग हैं और जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल और सीखते हैं, लेकिन जो सी ए सी ए ऑफिस होता है, सीए होते हैं, वो उस चीज़ को पढ़ करके और वो उनको थ्योरी प्रैक्टिकल वो सब नॉलेज होती है, तो इसलिए वो बेस्ट होता है। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। चैनल को like share subscribe कर दें। जाते जाते यही कहूँगा कि अगर gst Registration आपको कराना है तो मैं भी कर सकता हूँ। डिस्क्रिप्शन में Instagram का लिंक होगा, वहाँ पर मैसेज करिए, मैं आपको कॉन्टैक्ट करूँगा। अब यहाँ पर मैं कौन सी कैटेगरी में हूँ ये आप डिसाइड कर लेना मेरे काम के बाद। चलिए इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। चैनल को like share subscribe कर देना। नमस्कार।